दोस्तों, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब बढ़िया होंगे। घर में अगर मच्छर बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाए तो हम क्या करते हैं, मच्छर भगाने के लिए जो कॉयल मिलते हैं, ऑयल मिलते हैं, वो यूज़ करते हैं। लेकिन ये जो कॉयल ऑयल है ना, ये बहुत ही ज़्यादा हमारे शरीर के लिए हानिकारक है। कैंसर या एलर्जी जैसा बीमारियाँ होती है। घरेलू कुछ चीज़ों से ही हम यूज़ करके मच्छर को भगा सकते हैं, जो हमारे शरीर के लिए कोई भी हानिकारक नहीं है। और ये जो महंगा महंगा चीज़ हम खरीद कर लेकर आते हैं ना, ये चीज़ हमें ख़रीदना ही नहीं पड़ेगा। तो चलो वीडियो को आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे ना, बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। दो टिप्स मैं शेयर करूँगी। पहला जो टिप्स है, मैंने एक पुराना बर्तन ले लिया है, एक लहसुन को इस तरह से ग्रेटर की मदद से ग्रेट करके ले रही हूँ। यहाँ पर कोई पुराना बर्तन ही यूज़ कीजिएगा जो खाने में यूज़ नहीं करते हो। एक गिलास पानी इसके अंदर डाल दिया है। पानी का ध्यान ज़रूर रखें कंटिन्यूटी का। फिर इसके अंदर डाल रही हूँ ना थोड़ा सा मैं यहाँ पर डेटॉल। हम जो लिक्विड खरीद कर लेकर आते हैं ना, वो बहुत ही ज़्यादा केमिकल होता है। अगर हम घर पर ही इसे लिक्विड बनाएंगे ना, तो थोड़ा सा केमिकल इसमें कम होगा, हमारे सेहत के लिए भी अच्छा होगा। थोड़ा सा मैंने विनेगर और एक नेप्थोलिन की गोली इसके अंदर डाल दिए हैं। विनेगर डालने से क्या होगा, ये जो लिक्विड हम बना रहे हैं ना, ख़राब नहीं होगा। और एक चम्मच के करीब मैंने डाल दिया है नमक। फिर अच्छे तरीके से मिलाने के बाद इसको रख देंगे। मैं इसको रख दिए थे आधा घंटे के लिए, नेप्थेलिन पानी के साथ मिल गया है। थोड़ा सा कपूर इसके अंदर डाल दिया है। ये जो हम एक सोल्यूशन बना लिए हैं ना, इसका गंध है बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग। इसको ना हमें छान कर लेना पड़ेगा, क्योंकि अगर नेप्थोलिन का छोटा छोटा पार्ट है या लहसुन का, वो बाहर निकल जाएगा। फिर क्या करेंगे, कोई भी एक यहाँ पर स्प्रे बोतल ले लेंगे। स्प्रे बोतल के अंदर ये लिक्विड हम डाल लेंगे। इसको हम कैसे यूज़ करेंगे, इसको कई बार बच्चे लोग जब भी पार्क में जाते हैं, बाहर घूमते हैं ना, उसको हाथ पैरों में मच्छर काट देता है। अगर उसके कपड़े में हम इस तरह से स्प्रे को लगा देंगे ना, इसका गंध के कारण मच्छर बच्चे या बड़े को आसपास नहीं घूमेगा, काटेगा नहीं। आप चाहे तो थोड़ा सा पैरों में या हाथों में भी स्प्रे करके लगा सकते हैं, त्वचा के लिए ये हानिकारक नहीं होगा। देखिए इस तरह से। फिर हमारे घर में ऐसी कुछ जगह है जिसके अंदर मच्छर छुपा रहते हैं, जहाँ पर गैस सिलेंडर है, देखा जाता है दिन के टाइम ना, देख सकते हैं मच्छर छुपा है। स्प्रे करने के बाद तुरंत ही मच्छर भाग रहा है यहाँ से।
अगर आपके पास कोई भी बैल्कनी में कोई पौधा है, वो जगह पर भी आप स्प्रे कर सकते हैं। जहाँ पर शाम को टाइम मच्छर आते हैं ना, दरवाज़ा से, खिड़की से, वहाँ पर भी स्प्रे कर देंगे तो तुरंत ही मच्छर भाग जाएंगे, इतना ज़्यादा असरदार है। तो अगला जो टिप्स है चलिए देख लेते हैं। इसके लिए भी हमें ज़रूरत होगा लहसुन का। देखिए ज़्यादा लहसुन नहीं चाहिए, यहाँ पर दो लहसुन का कली ले लेंगे तो हमारा काम बन जाएगा। मैंने यहाँ पर ले लिया है दो लहसुन का कली। क्या करेंगे इसको ना, हमें जो छिलका है छिलकों को इस तरह से अलग करना होगा। छिलकों को इस तरह से मैंने देखिए अलग कर लिया है। आप क्या करेंगे इसको ना हमें एक पेस्ट बनाना होगा। इसके अंदर और कुछ चीज़ हमें ऐड करना होगा जिससे हमारे मच्छर एक दो मिनट में ही तुरंत भाग जाएगा। देखिए मैंने यहाँ पर ले लिया है लौंग। लौंग तो हम मसाला में खाते हैं, लेकिन लौंग का जो गंध है मच्छर एकदम से बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। दो हम ले लेंगे लौंग, दो लहसुन का कली और थोड़ा सा नीम पत्ता। तीनों चीज़ों जो हमने ले लिया है ना, मच्छर भगाने के लिए रामबाण चीज़ है तीनों चीज़। तो इसको हम कैसे यूज़ करेंगे, मैंने यहाँ पर ले लिया है हमलदिस्ता। हमलदिस्ता में क्या करेंगे, जो दो लौंग लिए हैं ना, लौंग को डाल देंगे और दो लहसुन को कली को डाल देंगे। आप अगर रोज़ाना यूज़ करना चाहे तो क्या करेंगे, ऑनलाइन से या कोई भी दुकान से आप लहसुन का जो पाउडर मिलते हैं ना, लहसुन का या लौंग का पाउडर खरीद कर लेकर आइएगा, तो ये झंझट नहीं करना होगा आपका, तुरंत ही आप बना सकेंगे। अच्छे तरीके से हमें कद्दूकस करना होगा। फिर क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर हमें चाहिए एक दिया। मैं यहाँ पर मिट्टी का दिया यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास मिट्टी का दिया नहीं है तो आप कोई भी स्टील का कटोरी भी यूज़ कर सकते हैं, पुराना कटोरी। इस मिट्टी के दिए के अंदर जो लौंग और लहसुन हमने कद्दूकस किए हैं ना, इसको इस तरह से डाल देंगे। इसके अंदर और कुछ चीज़ ऐड करेंगे जिससे हमारे घर से मच्छर तुरंत भाग जाएगा। देखिए मैं जो लहसुन का जो छिलका है ना, इसको मत फेंकिएगा, इसको भी यूज़ कीजिएगा, बहुत ही बढ़िया रिज़ल्ट मिलता है। इसके अंदर जो नीम पत्ता हमने लिए हैं ना, नीम पत्ता डाल देंगे। अगर सूखा हुआ नीम पत्ता होगा तो बढ़िया होगा। थोड़ा सा कपूर हम इसके अंदर डाल रहे हैं, देख सकते हैं। कपूर का जो गंध है ना, हमारे घर से नेगेटिविटी दूर करने के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल माना जाता है। थोड़ा सा हम डाल रहे हैं धुना। हम इसको धुना कहते हैं, जो पूजा पर्पन में यूज़ करते हैं ना, वही वाला धुना हम इसके अंदर डाल रहे हैं। ये धुना के गंध के कारण मच्छर तुरंत भाग जाते हैं। और थोड़ा सा हमने इसके अंदर डाल दिया है नीम का तेल। नीम का जो ऑयल है ना, ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है मच्छर भगाने के लिए। जब शाम को टाइम घर पर बहुत ही मच्छर हो, खिड़की दरवाज़ा बंद करना पड़ता है, गर्मियों में बहुत ही ज़्यादा घुटन सी पैदा होती है तो उस टाइम आप इस तरह से एक दिया जला लीजिएगा। इसका जो आग निकलेगा ना, आग का आग का ऊपर जो धुआं है ना, इस धुआं के कारण मच्छर तुरंत भाग जाएगा, क्योंकि इस आग में है कपूर, नीम का तेल, लहसुन, लौंग का फ्लेवर, गंध, जिसके कारण मच्छर घर पर नहीं रह सकते। मच्छर इस गंध के कारण तुरंत भाग जाएगा। अगर इस दिया जलाकर आपके सारे घर में, बेडरूम में, डाइनिंग रूम, kitchen में सब जगह इसको दिखाएंगे ना, देखिएगा घर से मच्छर एक भी नहीं रहेगा। Home remedy जो घरेलू तरीके से है ना, इसको अगर हम यूज़ करेंगे हमारे शरीर में कैंसर या जो एलर्जी का जो प्रॉब्लम होती है ना, कॉयल या हम जो मच्छर भगाने के लिए ऑयल यूज़ करते हैं, वो सब बीमारियों से हमारे शरीर बहुत ही अच्छा रहेगा। ज़रूर एक घरेलू नुस्खा आप यूज़ कीजिएगा तो आपको भी फ़ायदा होगा। महंगा रुपया खर्च करके आपको बाज़ार से मच्छर भगाने के लिए चीज़ घर पर नहीं लाना पड़ेगा। वीडियो अगर आप लोगों को थोड़ा सा भी अच्छे लगे प्लीज़ मुझे सपोर्ट करना।